नमस्कार मेरा नाम डॉक्टर जितेंद पांडे है और मैं उत्राखन मुक्तिव विश्द्याले में असिस्टेंट प्रोफेसर के रूट में कारियर रत हूँ पिशले लेक्चर में हमने कम्प्यूटर नेटवर्क और उसके विभिन उप्योग तथा नेटवर्क टोपलोजी के बारे में विस्तार से चर्चा की इस लेक्चर में हम नेटवर्क के विभिन प्रकार तथा इंटरनेट सर्विसिस के बारे में चर्चा करेंगे इस lecture को देखने और सुनने के बाद आप network के विभिन प्रकार जैसे land, man और when को परिभाशित कर पाएंगे आप internet के बारे में जान पाएंगे आप internet services तथा उसकी उपियोगिता के बारे में जान पाएंगे आप internet से जुड़ने की विभिन तकनी को का मुल्याकन कर पाएंगे आप web browser के बारे में जान पाएंगे तथा आप search engine के विभिन प्रकारों की चर्चा कर पाएंगे आईए अब हम network के विभिन प्रकारों का विस्तार पूर्वक वर्णन करें चर्चा की शुरुवात हम लैन से करेंगे लैन यानी लोकल एडिया नेटवर्क एक कंप्यूटर नेटवर्क है जो घर कार्याले अत्वाइ स्कूल या हवाई अड़ी जैसे भवनों के छोटे सम्हूं के लधू भौतिक शेत्रों को आवरत करता है लैन की नूट्स को केबल या वायरलेस कम्मुनिकेशन का इस्तवाल करते हुए रेडियो या अन्य सिग्नल की मदद से जोड़ा जाता है लैन एक नेटवर्क एड्मिस्रेटर द्वारा नियंत्रत होता है तथा लैन से जोड़ने के लिए नेटवर्क एड्मिस्रेटर की अ उद्देश, प्रिंटर और स्कैनर जैसे महेंगे उपकरणों को सभी उपयोग करताओं से साजा करना है साथ ही यह इंट्रानेट और इलेक्ट्रोनिक मेल सेवाएं भी उपलप्त कराता है पब्लिक टेलिफोन एक्सचेंज जैसे PBX भी LAN का ही एक उधारन है जिसे कई वेवेसाइक संगठनों द्वारा इस्तमाल किया जाता है LAN से जूनने के लिए सभी कंप्यूटर और डिवाइसेस में नेटवर्क इंटरफेस कार्ड होना अतियावशक है जिसके माधियम से कंप्यूटर और नेटवर्क के बीच कनेक्शन इस्ताफित किया जा सकता है मुख्य ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे UNIX, Linux, Windows और Mac OS आधी नेटवर्किंग का समर्थन करते हैं अगर लैंड नेटवर्क को ध्यान से देखा जाए तो सर्विस के आधार पर दो अलग ऑपरेटिंग मोड हो सकते हैं पीर-टू-पीर नेटवर्क, क्लाइंट सर्वर्वर्क पीर-्टू-पीर network में कम्म्निकेशन एक computer से दूसरी computer के बीच बीच बिना किसी मुख्य computer के भी इस्ताफित किया सकता है इस पूरणी में सभी connection की भiggly का एक समान होती है वहीं दूस्री और client-servor वहश्था में एक मुख्य computer की वहश्था होती है जो बाकी सभी कंप्यूटर के बीच नेटवर्क सर्वेसिस प्रदान करता है। नेटवर्क का दूसरा प्रकार मैन यानि मेट्रपॉलिटेन एरिया नेटवर्क है। एक बड़े भूभाग परिस्थित कई लेन नेटवर्क को एकसान जोनने के लिए मैन का प्रयोग किया जाता है। यह एरिया कई किलोमेटर बड़े भूभाग में फैला हो सकता है। मैन की साहिता से इस भूभाग के दो रिमोट कम्प्यूटर कमिनिकेट कर सकते हैं। मैन कई सारे स्विच अथवा राउटर से बना नेटवर्क है जो आपस में हाई स्पीड फाइबर ऑप्टिकल तारों से जुड़ा होता है। नेटवर्क का तीसरा प्रकार है वैन यानि वाइड एरिया नेटवर्क। जब भूभाग का शेत्र फल ज्यादा हो तो ऐसे कम्प्यूटर लिंक को जोडने के लिए वैन या वाइड एरिया नेटवर्क के आउशक्ता पड़ती है। यह एक बड़े भूभाग के लैन नेटवर्क को जोड़ता है। बड़े कॉर्परेट, निगम या बैंकिंग संस्थान एक व्रिष्टिक छेत्र में नेटवर्क प्रणाली का उप्योग करके डेटा और सूचना का आदान-प्रदान कर सकते हैं, साथ ही अपनी शाखाओं म से ऑपरेट होता है, जो डेटा ट्रांसफर करने के लिए सबसे उचित रास्ता तय करता है। दुनिया का सबसे मश्रूर और बड़ा नेटवर्क इंटरनेट है। इंटरनेट जिसे हम नेटवर्क के नाम से भी जानते हैं, वस्तुत हैं बहुत सारी नेटवर्क को मिलाकर बना एक बहुत बड़ा नेटवर्क है। इसके माध्यम से इस्थानी, शेत्री, राश्टी एवं अंतराश्टी स्तर पर कंप्यूटर आपस में जुड़कर डेटा का आदान प्रदान करते हैं तथा विभिन कारियों का संपाधन करते हैं। इन कारियों को प्रभावी से संसाधित करने तथा डेटा विनिमयन के लिए इंटरनेट टी सीपी आईपी प्रोटोकॉल का इस्तमाल करता है। टी सीपी आईपी प्रोटोकॉल नियमों का एक समुग है जो इंटरनेट कैसे कारिय करता है यह निर्ण करता है। यह दो कंप्यूटर के बीच सूचना स् दूरसंचार लिंक का और संचालन एवन रख रखाओ दुनिया के प्रमुक दूरसंचार कंप्पनियों द्वारा किया जाता है। इंटरनेट से जुड़े तत्य एक कंप्यूटर को एक विशिष्ट नंबर जिसे हम IP एड्रेस कहते हैं से पहचाना जाता है। आईपी एड्रेस के अधार पर ही डेटा को सोर्स या मूल कंप्यूटर से गंतव्य या डेस्टिनेशन कंप्यूटर तक राउटर की साहिता से छोटे छोटे पैकेट्स के रूप में भेजा जाता है। आईए अब हम जानते हैंगी कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ा कैसे जाता है। उप्योग करता डायलब कनेक्शन, ब्रॉडबेंड, लीज लाइन या अधिक परिश्ट्रेत कनेक्शन के माध्यम से इंटरनेट से कनेक्ट कर सकते हैं। इंटरनेट का पूरा खर्च किसी को वहन नहीं करना पड़ता, बलकि इंटरनेट पर किये जाने वाले कारी के बदले पृतियक यूजर को अपने हिस्से का भुक्तान करना पड़ता है। इंटरनेट नेटवर्क से सभी छोटे तथा बड़े नेटवर्क से जुड़े होते हैं तथा इनको जोड़ने पर होने वाले खर्च की राशी कहां से आये यहों निर्णे करता है। स्कूल, यूनिवर्सिटी और कंपनी अपने कनेक्शन का भुक्तान शेत्री नेटवर्क को करती हैं तथा यहों शेत्री नेटवर्क इस एक्सेस के लिए इंटरनेट सेवा प्रदाता को भुक्तान करता है। वह कंपनी जो इंटरनेट एक्सेस प्रदान करती है, इंटरनेट सेवा प्रदाता या इंटरनेट सर्विस प्रवाइडर कहलाती है, किसी अन्य कंपनी की तरह इंटरनेट सेवा प्रदाता कंपनी अपनी सेवाव के लिए यूजर से पैसा लेती है, यूजर को इंटरनेट कन करने के लिए शुल्क ISP को देना पड़ता है ISP कंपनी यूजर से समयावधी दूरी गती तथा डेटा डाउनलोड या अपलोड करने की मात्रा के अनुसार सुल्क लेती हैं चर्चा को आगे बढ़ाते हुए हम अब इंटरनेट कनेक्शन की बात करेंगे जिसमें हम सर्व प् करनेक्शन मौडम का उप्योग करके बनाया जाता है जो टेलिफोन लाइन का उप्योग ISP सर्वर का नंबर डाइल करने के लिए करता है ऐसा कनेक्शन सस्ता होता है परन्तु इसकी स्पीड बहुत धीमी होती है डाइलब कनेक्शन की अधिक्तम गति 56 Kbps या 56,000 बिट प्र 128 K की डेटा ट्रांसफर गति प्रदान करता है ADSL, SDSL और DSL Lite सभी उच स्पीड इंटरनेट लिंक के प्रकार है जिसे सम्मेलित रूप से डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन स्रेणी के अंतरगत रखा जाता है टाइलब कनेक्शन के मुकाबले इनकी डेटा ट्रांसफर गत की 125 गुना ज्यादा है इंटरनेट कनेक्शन के माध्यम से इंटरनेट से जूनने के पश्चात अब हमें वेब ब्राउसर की अवशक्ता होती है वेब ब्राउसर एक प्रकार का सौफ्ट्वेर होता है जो की विश्वयापी वेब या इस्थानी सर्वर पर उपलग लेक HTML नामा कंप्यूटर भाशा में लिखे जाते हैं तथा वेब ब्राउसर उन HTML पेजों को उप्भोगता की कंप्यूटर पर दर्शाता है परसनल कंप्यूटरों पर प्रियोग होने वाले कुछ प्रमुख वेब ब्राउसर हैं इंटरनेट एक्स्प्लोरर मॉर्जिला फाइर Firefox, Safari, Opera, Google Chrome, Adi आईए अब हम इंटरनेट पे मंचाही जानकारी को खोजने के लिए प्रियुक्त होने वाले सर्च इंजिन की चर्चा करें वेब सर्च इंजिन एक सौफ्टवेर है जो वर्ड वाइड वेड पर किसी भी कीवर्ड को खोज करता है और इन कीवर्ड या फ्रेजेस से संबंदित परिणाम को सूचियों में प्रिदर्शित करता है जिने सर्च इंजिन रिजल्ट पेज या SERP कहते हैं हर सर्च इंजिन का सर्च करने का तरीका अलग होता है और हर एक का रिजलट उत्पंध करने के लिए विभिन जटिल गणीती सूथ्र या algorithm होता है लेकिन सबी सर्च इंजिन चार बुन्यादी कारी करते हैं वे वेब पेज के कंटेंट को खोज करते हैं जैसे में कामों के आधार पर वेब पेच की रैंकिंग करते हैं सबी सर्च हें में किसी को सर्च करने के लिए दो तरीके अपने आजाते हैं जब भी आप internet से कोई जानकारी खूजना चाहते हैं तो आपके सामने दो विकल्प होते हैं इनके द्वारा आप अपनी मन पसंद जानकारी करने वाले खास शब्द जिसे हम की वर्ट कहते हैं या शब्द समुहूं जिसे हम की फ्रेस कहते हैं को search engine में डालते हैं search engine उस खास शब्द या शब्द सम्धित अपने database को crawl करता है और hits की एक सूची प्रदर्शित करता है जो उस खास शब्द या शब्द सम्हूं से मेल रखती है प्रतियक हिट या साइट में शंचिप्त विवरण सहीत संबंधित वेब पेज या अन्य दस्तावेज जैसे फोटो वीडियोस आदी की हाईपर लिंक होती है सर्च इंजन किसी क्वेरी से सम्मंधित लाखों हिट्स प्रदर्शित करता है सर्च इंजन में सर्च की गई क्वेरी से प्राप्त हिट्स को सर्च इंजन क्रमानुसार एक सुची में प्रदर्शित करता है जिस हिट्स में सर्च किया गया खास शब्द की संभावना सबसे अधिक होती है, उसे सबसे पहले प्रदर्शित किया जाता है। कीवर्ड सर्च के लिए Google तथा Bing सर्च इंजन का उप्योग सबसे अधिक किया जाता है। इंटरनेट सर्च करने का दूसरा तरीका है डारेक्टरी सर्च। लगभग प्रतियक सर्च इंजन डारेक्टरी सर्च का विकल्प उपलब्द करवाते हैं। डारेक्टरी सर्च के द्वारा सर्च इंजन की डारेक्टरी में उपलब्द विशय सूची, खेल, शिक्षा, विज्ञान, फिर उस विशय के उप विशय या सब सब्जेक्ट को चुनते हैं और इस तरह ये खोज तब तक जारी रहती है जब तक हमारे सामने इच्छित विशय से संबंदित वेबसाइट की सूची नहीं आ जाती डिरेक्ट्री सर्च के सबसे अधिक लोगप्रीटरी सर्च इंजन याहू है। आईए अब हम कुछ प्रमुक सर्च इंजन के बारे में चर्चा करें Google Google सर्च इंजन सबसे ज्यादा यूज होने वाला सर्च इंजन है Google को सनface 1997 में लाँच किया गया Google के founder Larry Page और Seagri Brain है सजर्चेंजन कोई सन 2009 में लॉइН लॉज्च किया गया था याहु सब्सक्रेज कि याहु सबूशेण तुणुरी का तीसराar लोग प्रीय सर्च इंजन है यह हु सर्च इंजन को 1995 में लॉज्च किया गया था यहां काफि कुराना सर्च है ask.com ask.com question answer website है यहां पर यूजर अपने सवालों के जवाब ढूंते है ask.com लगब्ग 20 वर्स पुनाना सर्च इंजन है इसकी खास बात यह है कि ask.com सवालों के जवाब साच करती है और आप यहां केटेगरी के हिसाब से अपना जवाब खुड्दाग गो DuckDuckGo को सन 2008 में लॉंच किया गया था DuckDuckGo अपने यूजर्स की गतिविधियों को ट्रैक नहीं करता इसलिए DuckDuckGo सर्च इंजन के रिजर्ट सभी यूजर के लिए एक समान होते हैं यह हैं personalized रिजर्ट नहीं दिखाता DockPile DockPile एक meta search engine है यह अपने रिजर्ट को अग्य सर्च इंजन जैसे Google, Yahoo, Bing आदी से सूचना लेकर दिखाता है यह सर्च इंजन काफी पुराना है DockPile को सन 1995 में लॉंच किया गया था अब तक की चर्चा में हमने जाना की computer network की कितने प्रकार है हमने यह भी जाना की internet क्या है और तथा हम internet से किस प्रकार जुड़ सकते हैं हमने विभिन प्रकार के internet connection के बारी में जाना हमने web browser की उप्योगदा के बारी में चर्चा की तथा हमने internet पर जानकारी खोजनी के लिए प्रयोक्त होने वाले search engine तथा उसके विभिन प्रकारों की विस्ताथ पूर्वक्त चर्चा की हम आशा करते हैं कि यह जानकारी आपके लिए उप्योगी थाबित होई होगी धन्यवाद कर दो कर दो कर दो